आसमां पर चाँद और चाँद पर हिंदुस्तान, बहुत ही रोचक और यथार्थ विषय वस्तु के साथ मैं चितरंजन चौहान आप सबको प्रणाम करता हूँ। कृपया चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लीजिएगा। आइए शुरू करते हैं। भारत ने चाँद के साउथ पोल पर तिरंगा झंडा लहराया है और चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर चंद्रयान उतारने वाला विश्व का प्रथम देश बन गया है। लैंडर विक्रम और रोवर प्रज्ञान ने इतिहास रच दिया है। इसरो के वैज्ञानिकों ने तो कमाल ही कर दिया है। उन्होंने धरती पर जो संकल्प किया, उसे चंद्रमा पर जाकर साकार किया। अब चंदा मामा दूर के नहीं रहे, चंदा मामा टूर के हो गए हैं, ऐसा सभी कहने लगे हैं। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान केंद्र हेतु 23 अगस्त 2023 दिन बुधवार बहुत ही शुभ रहा। इसरो ने बेंगलुरु से, यानी भारत के दक्षिण से, चंद्रमा के दक्षिण पर फतह किया है। हमारे इसरो के चीफ मिस्टर ए सोमनाथ और समस्त वैज्ञानिकों को बहुत बहुत शुभकामनाएँ प्रेषित करते हैं। चंद्रयान टू की हार से सबक लेकर हमने जीत हासिल किया है। स्वयं नासा ने भी बधाई संदेश दिया है। आज़ादी का अमृत वर्ष चल रहा है और भारत के लिए यह अमृत वर्षा करने वाला क्षण है। चंद्रयान थ्री का नाम विक्रम है, जो कि हमारे देश के अंतरिक्ष विज्ञान के जनक डॉक्टर विक्रम साराभाई के नाम पर रखा गया है। विक्रम शब्द ही अद्भुत साहस एवं शौर्य का प्रतीक है। रोवर का नाम प्रज्ञान है। प्रज्ञान का अर्थ होता है विशेष ज्ञान और बुद्धि। विक्रम और प्रज्ञान दोनों ही नाम हमारी आस्था के प्रतीक हैं। संयुक्त राज्य अमेरिका, रूस और चीन जो नहीं कर पाया, आज इसरो ने करके दिखा दिया, जिसकी वजह से भारत माता का सिर गर्व से ऊँचा हुआ है। इस सफलता से ऐसा लग रहा है जैसा कि इम्तिहान के बाद प्रथम श्रेणी में उत्तीर्ण होने का नतीजा आया हो। इसके पूर्व भारत अपने प्रथम ही प्रयास में 2014 में मंगलयान लेकर मंगल ग्रह पर पहुँच गया है। हमारे चंद्रयान एक ने 2008 में चंद्रमा पर पानी होने का संकेत भी दिया था। हालाँकि हमारा चंद्रयान टू, जो कि 2019 में क्षतिग्रस्त हो गया था, मगर आज हम मुस्कुरा रहे हैं क्योंकि हम चाँद पर हैं। आज आर्यभट्ट के वंशजों की वजह से नए भारत की भुजाएँ चाँद से लेकर मंगल ग्रह तक फैली हुई है। भारत अंतरिक्ष का नया बोश बन गया है। इसी क्रम में जवाहर नवोदय विद्यालय बसदेई जिला सूरजपुर, छत्तीसगढ़ के पूर्व छात्र एवं वर्तमान वैज्ञानिक मास्टर निशांत सिंह को असीम शुभकामनाएँ, जिसकी वजह से जय चंद्रयान, जय हिंदुस्तान और जय विज्ञान हो रहा है। आज doctor A P J Abdul Kalam, doctor Homi Jehangir Bhabha, Vikram Sarabhai, Satish Dhawan और उडुपी रामचंद्र राव जी का सपना साकार हुआ है।
अब किताबों में पढ़ा जाएगा कि चंद्रमा पर जाने वाला पहला देश यदि अमेरिका है तो चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर पहुंचने वाला प्रथम देश हमारा भारत है। आज हमने चाँद पर लिख दिया, हम हैं न्यू इंडिया। आज हिंद की शान में चार चाँद लग गए हैं। लोगों के झंडे पर चाँद होता है, आज चाँद पर हमारा झंडा है। सूर्यास्त के समय शाम छः बजकर चार मिनट में हमने चाँद पर पहुंचकर सूर्योदय किया। यह अंतरिक्ष में भारत की ऊँची छलांग है। यह तृतीय चंद्रयान का सफल महाअभियान है। भारत के उज्जवल भविष्य का आधार है। 144 करोड़ भारतीयों की दुआएँ हैं। यह विकसित भारत के शंखनाद का पल है। जिस चाँद के दीदार के लिए सारी दुनिया तरसती है, आज हम उसे छूकर महसूस कर रहे हैं। आज चाँद पर राष्ट्रीय चिन्ह छप गया है। देश का मान, सम्मान और स्वाभिमान बढ़ गया है। यह हिंदुस्तान की चंद्र क्रांति है। इस चंद्र मिशन को हमने बहुत कम बजट में पूर्ण किया है। लगभग 600 करोड़ रुपए खर्च हुए हैं। पूरे विश्व से भारत के लिए बधाई ही बधाई आ रहा है। आज एक मुस्कान की लहर दौड़ गई है। चंद्रयान थ्री भारत की विक्ट्री बन गई है। अब चंद्रमा का अध्ययन करना हम शुरू करेंगे। आज पूरी दुनिया को हमें यह कहने की ज़रूरत नहीं है कि स्वागत नहीं करोगे हमारा। चंद्रयान थ्री ने पूरे भारत को देशभक्ति, विज्ञान भक्ति और एकता के रंग में रंग दिया है। आज भारत के चंद्रवीर खींच दिए चाँद पर लकीर, हर मुश्किल को लांघ कर पहुँच गए हम चाँद पर। चंद्रयान थ्री ने पहुँचते ही संदेश भेजा कि भारत, मैं अपनी मंजिल पर पहुँच गया हूँ। साथ ही चंद्रमा के सतह की तस्वीर भी अब धरती को मिलने लगी है। भारत बहुत ही श्रद्धावान देश है, जो कि धरती को माँ और चंद्रमा को मामा कहता है। तो धरती व चाँद रिश्ते में भाई बहन हुए। ऐसा लग रहा है कि रक्षाबंधन आने से पहले बहन ने यान रूपी राखी को भेजा है व भाई चंद्रमा ने उपहार स्वरूप विविध तस्वीर अपनी बहन के लिए भेजा है। मैं तो कहूँगा कि नया भारत है, इसे चाँद जीतने की आदत है। आज विदेशी मीडिया में भी चंद्रयान थ्री छाया हुआ है। हमारे वैज्ञानिकों के अथक प्रयास व अनुसंधानों के पश्चात यह अमृत वर्षा का सुनहरा अवसर आया है। आज सिर्फ ज्ञान, विज्ञान और प्रज्ञान दिख रहा है। लोग कह रहे हैं, भारत का पराक्रम, चाँद पर उतरा विक्रम। अब अंतरिक्ष में नित्य नवीन अनुसंधान हम करते रहेंगे। यह मानवता की जीत है। इससे वसुधैव कुटुंबकम की पवित्र भावना आएगी। चंद्र पथ पर आज हिंदुस्तान है, आज बढ़ा देश की शान है। मैं तो यही कहूँगा कि जय इसरो, जय विज्ञान, जय चंद्रयान, जय हिंदुस्तान, भारत माता की जय।